अभी तक आप लोगों ने यही कहावत सुनी होगी कि बूंद बूंद से घड़ा भरता है, लेकिन मनेंद्रगढ़ जिले के टपका पानी में एक ऐसा तालाब है जो बूंद बूंद से टपकने वाले पानी से भरा है। इस तालाब में पानी की कमी कभी नहीं होती।
हम बात कर रहे हैं मनेन्द्रगढ़ जनकपुर मार्ग पर ग्राम पंचायत बिहारपुर के आगे बसे एक गाँव की, जहाँ पर टपका पानी नामक एक स्थान है। यहाँ दुर्गम पहाड़ियों के बीच भगवान शिव का एक प्राचीन मंदिर है। जिस स्थान पर भगवान शिव की मूर्ति स्थापित है, उसके ऊपर 12 महीने पहाड़ी से जल की बूंदें टपकती रहती हैं। इन्हीं जल की बूंदों से अनवरत भगवान शिव का अभिषेक होता रहता है। पहाड़ की बूंदों से टपकने वाली पानी की बूंदें मंदिर से निकलकर एक पतले नाले के रूप में होते हुए आगे बढ़ती हुई एक विशाल तालाब में समाहित हो जाती हैं। जिस जगह पर यह तालाब है, उस स्थान पर जल का कोई दूसरा स्रोत नहीं है। क्षेत्र के ग्रामीण बताते हैं कि पहाड़ से टपकने वाले जल की बूंदों से इस तालाब में 12 महीने पानी का भराव बना रहता है। ग्रामीण बताते हैं कि अगर यहाँ पर आने जाने की सुगम व्यवस्था हो जाए और प्रकाश की व्यवस्था कर दी जाए तो यह स्थल एक पर्यटन स्थल के रूप में विकसित हो सकता है।
ये जो है ये गर्मी बरसात जाड़ा हर समय पानी टिपकता है। इस पानी टिपक करके यहाँ बड़ा सा तालाब बन गया है। उस तालाब पूरा भरा हुआ है। हम लोग जब आते हैं गर्म दिन में भी तालाब भरा मिलता है। इसका महत्व है, इसका नाम है टिपका पानी।
और यहाँ पे सब श्रद्धालु लोग आते हैं। प्रशासन की कोई व्यवस्था नहीं है। इसमें प्रशासन को ध्यान देने की ज़रूरत है और यहाँ का विकास हो, जो यहाँ के गाँव वालों को इसका लाभ मिले और सेवा भाव लोगों में जगे।
टपका पानी की तरह ज़िले में और भी कई पर्यटक स्थल हैं जो आज भी गुमनाम हैं। प्रशासन अगर ऐसे स्थलों को विकसित करने ज़रूरी कदम उठाता है तो यहाँ के लोगों का न केवल जीवन स्तर सुधरेगा, बल्कि रोज़गार के नौ अवसर भी सृजित होंगे। ग्रैंड एशियन न्यूज़ के लिए एमसीबी से मनोज श्रीवास्तव की रिपोर्ट।